जय हिंद साथियों, आप सभी का कंपटीशन कम्युनिटी के इस ई लर्निंग प्लेटफॉर्म पे करंट अफेयर के सेशन के साथ मैं इशार अहमद आप सभी का एक बार पुनः पुरजोर स्वागत करता हूं। और साथियों, जुलाई मंथ के फर्स्ट वीक के important topics, important current affairs आज के सेशन में हम कवर करने वाले हैं, जो कि हमारे लिए तो ज़रूरी है, खास तौर पे हमारे एग्जाम के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाते हैं। तो शुरू से लेकर आखिरी तक के अपना संयम बनाए रखिएगा और ये कोई सा भी वनडे एग्जाम, चाहे एसएससी हो, रेलवे हो, बैंकिंग हो या व्यापम क्यों ना हो, सबके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे नेशनल इंटरनेशनल के जितने भी गंभीर और महत्वपूर्ण मुद्दों के साथ। क्लियर है साथियों? आइए अपना सत्र प्रारंभ करते हैं। पहला मुद्दा हम देखेंगे या पहला हमारा टॉपिक देखेंगे वो है एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है। तो याद रखिएगा, एशियन कबड्डी चैंपियनशिप का खिताब हमारा भारत जीता है। किसको हरा के? तो ईरान को हरा के जीता है साथियों। आइए इसके डिटेलिंग देखें। आप देख सकते हैं कि भारत में दक्षिण भारत जो है वो दक्षिण कोरिया में बुसान शहर, देखिएगा बुसान शहर में यह आयोजित किया गया था कबड्डी चैंपियनशिप 2023, जिसमें फाइनल में ईरान को हराकर किसने खिताब जीता? भारत ने जीता। भारत इसे आठ बार जीत चुका है। भारत इसमें जो है सबसे ज्यादा बार जो है इसका फाइनल जीता है। कबड्डी टीम के कप्तान कौन थे? तो पवन सहरावत इसके कप्तान थे और छह टीमों ने भाग लिया था। भारत, यहाँ कॉमा होगा, ईरान, जापान, कोरिया, चीन और ताइपे और हांगकांग इसमें भाग लिए थे। और मैं एशियन आपका कबड्डी चैंपियनशिप की बात करूं तो याद रखिएगा एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 1980 में स्टार्ट हुआ था। तो यहाँ से इतना इंपॉर्टेंट हमारे लिए हो जाता है। कप्तान के बारे में पूछा जाता है तो कप्तान याद रखिएगा कौन है, तो पवन सहरावत इसके कप्तान रहे हैं। भारत ने कितने बार जीता है? तो आठ बार जीता है। 1980 में ये स्टार्ट हुआ था। और किस शहर में आयोजित किया जा रहा था? तो दक्षिण कोरिया के बुसान शहर में। क्लियर है साथियों? आगे बढ़े, आइए अगला प्रश्न है साथियों हमारा, कौन सा राज्य वन टैप वन ट्री अभियान शुरू कर रहा है? तो मैं आप लोगों को बता दूं, उत्तर प्रदेश सरकार जो है वन टैप वन ट्री का जो है आपका क्या बोलते हैं अभियान स्टार्ट कर रहा है। अब इसके नाम से समझ में आ रहा होगा वन टैप वन ट्री मतलब मेरे साथियों याद रखिएगा कि वन टैप मतलब कि पहली बात तो मैं ये बता दूं कि ये जो है जल आपूर्ति से संबंधित योजना है। उत्तर प्रदेश सरकार चाहती है कि हर शहर में, हर गली मोहल्ले में जो है जल की आपूर्ति करना, जल की सुनिश्चितता उपलब्ध कराना, ये सब सारी चीज़ों को जो है अच्छी तरह से आयाम देना। क्लियर है? मतलब कि जल की आपूर्ति मेन उद्देश्य है, लेकिन वहां उत्तर प्रदेश के राज्य, उत्तर प्रदेश राज्य में कहीं भी अगर ये नल लगाया जाता है या नल का कनेक्शन दिया जा रहा है तो उसके साथ साथ एक जो है ट्री भी दिया जा रहा है, एक पौधा भी दिया जा रहा है, जिससे क्या है, वन आवरण को या आसपास के इकोसिस्टम को बेहतर तरीके से बैलेंस्ड किया जा सके, बेहतर तरीके से और अच्छा सुनिश्चित और सुंदर बनाया जा सके। तो आइए इसकी डिटेलिंग देखते हैं कि इसका लक्ष्य ग्रामीण क्षेत्रों में पीने योग्य नल में के पानी की उपलब्धता सुनिश्चित कराने के साथ साथ हरित आवरण, क्या है, हरित आवरण का विस्तार करना। और ये योजना जो है ग्रामीण क्षेत्रों में प्रत्येक नए नल कनेक्शन के साथ साथ निःशुल्क पौधे वितरित करना इसका उद्देश्य है। क्लियर है साथियों? क्लियर याद रहेगा। वन टैप वन ट्री कौन कर रहा है? उत्तर प्रदेश, और ये बहुत ही बेहतरीन योजना है। क्लियर? आगे बढ़े, चलो अगला प्रश्न है साथियों हमारा, संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम UNDP, United Nation Development Programme, इसके नए उप प्रमुख किसे बनाया गया है? चीफ, अगर देखें डिप्टी चीफ इसे इसमें कौन बनाया गया है, तो याद रखिएगा पहले डिप्टी चीफ जो थी वो थी आपका हमारे भारत की उषा मोनारी, लेकिन अभी वर्तमान में इन्हें चेंज किया गया है, जो कि चाइना के हैं, चीन के जू हाओलियांग, क्या नाम है इनका, जू हाओलियांग को जो है आपका बनाया गया है। अब क्या है यूएनडीपी, क्या है भाई? तो यूएनडीपी जो है वो संयुक्त राष्ट्र संघ की क्या है, एक शाखा है, एक इकाई है। और ये जो गरीबी, गरीबी दूर करना, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करना, मतलब आधारभूत संरचनाओं में विकास करना, इन सब सारी चीज़ों पे ये क्या करता है, बल देता है और ध्यान देता है और आपका विकास करता है। तो आइए इसकी डिटेलिंग भी देख लें। तो आप देख सकते हैं कि उषा मोनारी को क्या कर दिया गया है, उषा मोनारी के स्थान पे जू हाओलियांग को संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम का क्या बनाया गया है, उप प्रमुख बनाया गया है। अगर मैं यूएनडीपी की बात करूं, यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम की, तो यह संयुक्त राष्ट्र संघ के वैश्विक विकास कार्यक्रम है जो गरीबी कम करने, आधारभूत ढांचे मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर, प्रजा, प्रजातंत्र को प्रोत्साहित करना इसका काम है। 22 नवंबर 1965 अगर देखें 22 नवंबर 1965 को इसका क्या किया गया था, स्थापना की गई थी। मुख्यालय कहाँ है, तो न्यूयॉर्क में है, और अध्यक्ष कौन है, तो अचिम स्टेनर इसके वर्तमान के हेड है, अध्यक्ष है। क्लियर है, इतना याद रहेगा, स्क्रीनशॉट लो फटाक से, आगे बढ़े। चलो अगला प्रश्न है साथियों हमारा, भारत में वर्तमान सॉलिसिटर जनरल कौन है? Okay very good. Solicitor general क्या होता है? सॉलिसिटर जनरल अटॉर्नी जनरल का हेल्प करता है, ठीक है, आसान भाषा में समझे। और अटॉर्नी जनरल की बात करें तो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 76 संविधान के अनुच्छेद 76 में जो है भारत सरकार का एक प्रमुख विधि अधिकारी होगा, ठीक है, अधिकारी होगा मतलब विधि से संबंधित, मतलब सरकार के ऊपर कोई सा भी केस लगेगा या सरकार के ऊपर कोई सा भी केस कोई दायर करता है तो उसका डिफेंस कौन करेगा, तो अटॉर्नी जनरल करेगा। और अटॉर्नी जनरल की सलाह कौन करता है, तो सॉलिसिटर जनरल करता है। चलो तो आगे मैं बताता हूं मैं आपको। तो तुषार मेहता जी जो है वो पुनः वापस दोबारा 2018 के बाद जो है ये फिर से जो है सॉलिसिटर जनरल के रूप में नियुक्त किए गए हैं। क्लियर है, आइए देखें डिटेलिंग। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि केंद्रीय, केंद्र की नियुक्ति समिति ने भारत के सॉलिसिटर जनरल के रूप में तुषार मेहता को पुनः नियुक्त किया है। क्या किया है, पुनः नियुक्त किया है। तो सवाल बनना तय है, प्रश्न यहाँ से पूछे जाते हैं 2018 के बाद। अगर बात करें कि एडिशनल सॉलिसिटर जनरल या अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल की बात करें तो कौन है, तो देख सकते हैं आप कि आपका कौन क्या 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 नाम है, विक्रमजीत बनर्जी, ये अतिरिक्त सॉलिसिटर जनरल है। यहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना कम हो जाती है, तो इसे आप देख सकते हैं, नोट कर सकते हैं, लेकिन आपका यहाँ से प्रश्न पूछने की संभावना बढ़ जाती है। अगर हमें सॉलिसिटर जनरल की बात करूँ तो सबसे पहले मैंने बताया कि अटॉर्नी जनरल जानना जरूरी है, विधि अधिकारी के बारे में संवैधानिक पद है, आर्टिकल छिहत्तर में आता है। वर्तमान में आर वेंकट रमनी जो है वो हमारे क्लियर है। भारत में सबसे बड़े विधि अधिकारी होते हैं कौन जनरल होते हैं, कौन करता है इनकी नियुक्ति, तो राष्ट्रपति करते हैं। और राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत, मतलब राष्ट्रपति जब तक है तब तक ये अपना शासन, इनका जो है कार्यकाल रहेगा, और राष्ट्रपति चाहेगा तो इन्हें जो है हटा भी सकता है। क्लियर है, आगे बढ़ें। उसके बाद देखें सॉलिसिटर जनरल की बात करें या वैधानिक पद है जो कि अभी कौन है, तुषार मेहता। और ये जो अगर देखें देश के सबसे बड़े विधि अधिकारी की सहायता करता है, ठीक है, सॉलिसिटर जनरल। क्लियर है, आगे बढ़ें, आगे बढ़ें। चलो अगला प्रश्न है हमारा एशियाई स्क्वैश टूर्न, आपका टूर्नामेंट, टूर्नामेंट होगा ना ये, ठीक है, टूर्नामेंट होगा, यहाँ गलत है, ठीक है, में मिश्रित युगल का खिताब किसके द्वारा जीता गया है? तो ये बहुत ही हमारे लिए अब चीन के हुआंग शहर में जो है आपका इसका आयोजन किया गया था। तो दीपिका पल्लिकल और हरदीप पाल संधू ने जीता है। आइए देखते हैं इन्हें ये कैसे दिखते हैं। तो ये है आपके दीपिका सिंधु और हरदीप पाल। ये जो है चीन के हांगझू में हुआ था, क्षमा चाहूंगा, चीन के हांगझू में इस प्रतियोगिता की आयोजन किया गया था। क्लियर है, आगे बढ़े। चलो अगला प्रश्न है Lausanne diamond league tournament, most important, Neeraj Chopra वापस जो है क्या पर जीत गए हैं। तो लुसाने, आ, आ, पूरा क्वेश्चन पढ़ देता हूं भाई। लुसाने डायमंड लीग टूर्नामेंट के में नीरज चोपड़ा ने कौन सा पदक जीता है? तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, नीरज चोपड़ा वापस पुनः स्वर्ण पदक जो है प्राप्त किए हैं, गोल्ड मेडल प्राप्त किए हैं। ये बार बार स्वर्ण पदक क्यों जीतते हैं?
सबसे पहला मैं आप छात्र जीवन की बात करने वाला हूं। बार बार ये क्यों जीतते हैं स्वर्ण पदक? इनके जीतने का कारण है कंसिस्टेंसी, निरंतरता। और मैं आपको ज्योग्राफी के वीडियो में बताया था कि अगर मेरे साथियों यहाँ देखो, लेकिन पढ़ते पढ़ते छोटी छोटी मगर मोटी बातें याद रखेंगे। क्या है आपका? सफलता, ठीक है। अगर इसको लिख दो मैं इस प्रकार से, सफलता, ठीक है। अब ये सफलता प्राप्त करने के लिए ये व्यक्ति कहाँ गए? नीरज चोपड़ा जी कितनी मेहनत करते हो, कितना कंसिस्टेंसी बनाते होंगे। तो आओ इसका फॉर्मूला बता रहा हूँ। सफलता मतलब कि सभी निगेटिव चीजों को क्या करना है अपने को, सब सफलता का सा क्या बोलता है, सभी निगेटिव चीजों को, निगेटिव थॉट्स को बाहर फेंको, ठीक है। उसके लिए आप एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, उसके लिए आप योगा भी कर सकते हैं, ध्यान भी कर सकते हैं। चलो वापस आओ छात्र जीवन में। फ, फ से आता है कि फल की चिंता नहीं करनी है। फल की चिंता करते रहोगे तो गड़बड़ होगा, क्योंकि आपको सभी निगेटिव चीज़ों को छोड़ोगे तो चिंता तो खत्म करना ही पड़ेगा ना। फल की चिंता नहीं करनी है, अपनी कंसिस्टेंसी अच्छी तरीके से बनाए रखनी है। अल्लाह से लापरवाही की कोई गुंजाइश नहीं, याद रखिएगा, ठीक है। फॉर्मूला बता रहा हूं साथियों, छोटी छोटी मगर मोटी बातें, क्यों जीतते हैं। और अगर आखिरी की बात करें तो इस शब्द का हिंदी इंग्लिश जो है आप ज़रूर देख लीजिएगा, लेकिन मैं हिंदी में बता रहा हूं, वो है तारतम्यता, ठीक है। या ऐसे ही करेंगे, तारतम्य बनाए रखना। तारतम्य क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, क्या होता है, बताता हूं। कभी आप गाना सुनते हैं, चाहे वो हिप हॉप हो या आपका क्लासिकल हो या किसी भी प्रकार का गाना हो, गाना डांस बोल दिए क्या, जो भी है गाना मेरे को ज़्यादा समझ में नहीं आता, लेकिन हाँ उसकी तारतम्यता समझ में आती है। जैसे कि आजकल बहुत सारे ऐसे वीडियोस गाने बन रहे हैं कि हस्ती का बस्ती और बहुत सारा मतलब क्या बोलते हैं उसको तो नहीं मालूम, ठीक है, मैं नहीं तो कौन बे, ऐसा कुछ बहुत सारा मतलब ऐसे रील वगैरह देखते रहो कभी कभार तो आ जाता है। खैर, तो उसमें आप देखे होंगे कि जो गायक होता है वो म्यूजिक के साथ अपना क्या करता है, तारतम्य स्थापित करे रहता है। वैसे ही बात करें कि जीवन में उतार चढ़ाव आएंगे, लेकिन उसके साथ साथ हमें अपना तारतम्यता क्या करना पड़ेगा, बनाए रखना पड़ेगा। इसीलिए छात्र जीवन में बहुत सारी समस्या, दुविधा, परेशानी, तकलीफ आते रहती है, लेकिन हमें क्या करना है, उन सब चीज़ों के साथ तारतम्यता बनाते हुए अपने लक्ष्य के प्रति क्या करना है, अग्रसर होना है। अपने लक्ष्य को जो है दिन भर जो है ऐसा नहीं सोचते हुए बैठे रहना, लेकिन हमारा लक्ष्य पहले याद आना चाहिए। आशा करता हूँ मेरी बातें आप लोग को समझ में आई होगी, छोटी छोटी मगर मोटी बातें। चलिए आइए स्टार्ट करते हैं दूसरा, मतलब दूसरा नहीं क्या, आइए नीरज चोपड़ा को देखते हैं। नीरज चोपड़ा देखें कितना फेंके हैं भाला, तो 87.66 इस साल का इनका सेकंड गोल्ड मेडल है, ठीक है।
और अगर मैं बात करूं तो इस प्रकार से डिटेलिंग याद रख सकते हैं। 2010 में ये जो है आपका स्टार्ट हुआ था, कौन सा आपका, तो Lausanne diamond league tournament javelin throw का। क्लियर, आगे बढ़े, चलो अगला प्रश्न है साथियों हमारा, हाल ही में global Indian icon of icon icon, ठीक है, icon of the year award किसे प्रदान किया गया है? तो आप देख सकते हैं हमारे भारतीय ओलंपिक विजेता मैरी कॉम, जो कि एक बहुत खासी जो है आपका मुक्केबाज है, इन्हें प्रदान किया गया है, जो कि आप याद रख सकते हैं। क्लियर, आगे बढ़े। अगला प्रश्न है साथियों, हर वर्ष वन महोत्सव सप्ताह कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा जुलाई के फर्स्ट वीक, 1 जुलाई से 7 जुलाई तक मनाया जाता है। और क्यों मनाया जाता है? वनों की क्या करना, महत्वता को बताना, मनो वनों को जो है नुकसान नहीं पहुंचाने की जो है आपका हर एक चीज पहल करना, उसका समृद्धि, उसकी समृद्धि करना, उसका संवर्धन करना, संरक्षण करना, सारी चीजें जो है, सारी चीजें इसमें सिखाई जाती है। अगर मैं बात करूं इसे कब स्टार्ट किया गया था, तो 1950 के समय में, ठीक है, भारत के <clears throat> भारत के जो है आपके कल्याण लाल, सॉरी कन्हैया लाल मणिक लाल मुंशी जी जो है, कल्याण लाल निकल गया था, क्षमा चाहूंगा, कन्हैया लाल मुंशी लाल जो है, मणिक लाल मुंशी लाल जो है वो आपके इसे स्टार्ट करने वाले थे। अभी भारतवर्ष में सभी जगह इसे मनाया जाता है वन महोत्सव, 1 जुलाई से 7 जुलाई। क्लियर, आगे बढ़े, चलो अगला प्रश्न है साथियों हमारा डूरंड कप से संबंधित। डूरंड कप का संबंध किस खेल से है? तो बताइए, ये तो मतलब जीएस का पोर्शन है, अधिकतर वनडे एग्जाम में ये डूरंड कप कई बार पूछा हुआ है साथियों, ठीक है। तो प्रश्न इस प्रकार से बनाया हूं, हमारे भारत में जो है इसे मतलब हमारे भारत में ये आयोजित किया जाएगा इस साल, फुटबॉल से संबंधित है मेरे साथियों। और डूरंड लाइन किससे संबंधित है ये पता है? डूरंड लाइन जो है वो भारत और अफगानिस्तान के बीच में डूरंड लाइन है, मतलब सबसे कम सीमा बनाने वाला लाइन अगर बोलेंगे तो कौन सा है? डूरंड लाइन है, जो भारत और भारत और आपका अफगानिस्तान के बीच में स्थित है, ठीक है। अट्ठारह सौ तिरानवे के समय में, एटीन एटीन नाइन्टी थ्री के समय में सर मार्टिमर डूरंड द्वारा खींचा गया था, ठीक। चलो अब फुटबॉल से संबंधित है कौन सा आपका डूरंड कप, देख सकते हैं आप। अब इसके बारे में जानकारी प्राप्त करें। दुनिया का तीसरा सबसे मतलब आपका पुराना फुटबॉल है, फुटबॉल आपका टूर्नामेंट है। 1888 में इसे स्टार्ट किया था शिमला में। एक सौ बत्तीसवां डूरंड कप जो है कहाँ हो रहा है? तो भारत में किया जाएगा। इसमें टोटल 24 टीमें हिस्सा ले रही हैं। और जो है यहाँ आप देखेंगे कि लास्ट टाइम जो है इसे किसने जीता था? तो आपका बेंगलुरु एफसी ने इसे जीता था। क्लियर है साथियों? तो ये कौन सा संस्करण है आपका? तो एक सौ बत्तीस, वन थर्टी टू, ठीक है, याद रखिएगा साथियों, ये प्रश्न पूछने वाला है। क्लियर, आगे बढ़े, आ जाओ।
अगला प्रश्न है, हाल ही में चर्चा में रहा आर ट्वेंटी वन और मैट्रिक्स एम, याद रखिएगा आर ट्वेंटी वन और मैट्रिक्स एम टीका किस बीमारी से संबंधित है? तो याद रखिएगा साथियों, विश्व में फैल रहे बहुत ही खतरनाक प्रोटोजोआ से संबंधित एनाफिलीज मच्छर के काटने से मलेरिया का टीका है। क्लियर है? आइए स्टार्ट करते हैं इसकी डिटेलिंग देखना। अगर इसकी मैं डिटेलिंग की बात करूं तो आर ट्वेंटी वन और मैट्रिक्स किसका है? तो ये टीके आपका सेंट्रल ड्रग्स लेबोरेटरी ने मंजूरी दी है, जो कि मलेरिया को बचाव के लिए है। क्लियर है? डब्ल्यू एच ओ ने एक टीका जो है आपका वर्ल्ड वाइड किया था, मतलब मान्यता प्रदान की थी, जिसका नाम था वैक्सीन मॉस्किरिक्स। ठीक है, मॉस्किरिक्स नाम था इसका। क्लियर? 2020 की बात करें तो छः लाख पच्चीस हजार लोग जो है इससे मरे थे विश्व में। 2021 में छः लाख उन्नीस हजार लोग इससे मरे थे। और अगर मैं बात करूं साथियों, भारत ने कब लक्ष्य लिया है मलेरिया मुक्त करने का भारत को, तो 2030। और मलेरिया किसकी वजह से होता है? तो मैंने बताया कि प्रोटोजोआ से होता है। ये प्रोटोजोआ किसमें पाया जाता है? तो मादा एनाफिलीज मच्छर से, है ना, के काटने से। और अगर मैं बात करूं साथियों तो 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस मनाया जाता है, इसे भी याद रखिएगा। ठीक है, विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया जाता है? तो 25 अप्रैल को। थीम क्या था? तो time to deliver zero malaria, invest, innovate और इनोवेट और आपका इम्प्लीमेंट। क्लियर है? ये था हमारा थीम। क्लियर? देख लीजिएगा इसको एक बार, जहां से प्रश्न पूछने की संभावनाएं बन जाती हैं। आगे बढ़ें। अगला प्रश्न है बैंक वालों के लिए, हाल ही में भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई की एसबीआई ने किसे अपना मुख्य वित्तीय अधिकारी सीएफओ, ठीक है, सीएफओ मतलब चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर किसे नियुक्त किया गया है? तो याद रखिएगा कामेश्वर केदावंती को इन्होंने अभी अपना सीएफओ क्या किया है, नियुक्त किया है। क्लियर है साथियों? स्टेट बैंक की बात करें, 19वीं शताब्दी में 2 जून 1806 में कलकत्ता में इसे जो है बनाया, मतलब इसकी नींव रखी गई थी ब्रिटिश काल में। और अगर इसके हेडक्वार्टर की बात करें तो कहाँ है? तो मुंबई में। और चेयरमैन कौन है? तो दिनेश कुमार खारा, याद रखिएगा इसे। आगे बढ़े, चलो अगला प्रश्न है, वुमेन्स कैरेबियाई प्रीमियर लीग से जुड़ने वाली भारत की पहली महिला क्रिकेटर, देख सकते हैं आप, इनका नाम है श्रेयंका पाटिल। श्रेयंका पाटिल जो है वो आपका कैरेबियाई प्रीमियर लीग, कैरेबियाई प्रीमियर लीग जो कि कहाँ होगा? तो वेस्ट इंडीज में होगा। उसमें जो है इन्होंने पार्टिसिपेट, ये पहली महिला है जिन्हों जिनको पार्टिसिपेट करने का मौका मिलेगा। ये अगर बात करें तो किससे खेलेंगे? तो अमेजन वॉरियर्स से ये खेलने वाली हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा इस प्रकार से प्रश्न पूछे तो हमसे छूटना नहीं चाहिए। क्लियर? आगे बढ़े, चलो अगला प्रश्न है, हाल ही में महाराष्ट्र उप मुख्यमंत्री किसे बनाया गया है? चलो ये तो प्रश्न जो है वो किसके लिए है? तो ये जो है आपके लिए है, आपके लिए।
याद रखिएगा साथियों, इसका आंसर आपको देना है। और महाराष्ट्र के साथ साथ अगर आप छत्तीसगढ़ का भी बता दे तो भी बहुत ही बेहतर होगा। क्लियर? आगे बढ़े, चलो आपके लिए प्रश्न है, इसका आंसर देना है। कौन है? अजीत पवार जी हैं क्या, अदिति मतलब तटकरे हैं क्या, या धर्मराव हैं क्या, या धनंजय मुंडे हैं क्या, ये ये सब सारी चीजों से आपको ऑप्शन में बताना है। ठीक है, आगे बढ़े। आप ऑप्शन भी लिख सकते हैं ए बी या कुछ भी, ठीक है, लेकिन प्रश्न का आंसर जरूर दीजिएगा ताकि मेरे को भी तो पता चले कि आप जो है पढ़ रहे हैं। क्लियर? आगे बढ़े, चलो आ जाओ। अगला प्रश्न है, ओहो, S A F F championship 2023 का खिताब किसने जीता है? बहुत ही बेहतरीन हमारे भारत देश के कप्तान थे सुनील छेत्री जी। देख सकते हैं कि भारत जीता है इसमें, आप हमारा किसको हरा के, तो कुवैत को हरा के। क्लियर है? आइए इसकी डिटेलिंग देखें तो बेंगलुरु के आपका कांतीराव स्टेडियम में इसे खेला गया था। बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है इसमें। सैफ चैंपियनशिप 2023 भारतीय टीम के कप्तान सुनील छेत्री थे। क्लियर? जैसे कि मैंने बताया भारतीय टीम की नौवीं बार नौवीं बार जीता है इसे। ठीक है, इस किताब का नाम किया है अपने नाम। अगर बात करें उन्नीस सौ तिरानवे, संतानवे, निन्यानवे, दो हज़ार पाँच, दो नौ, ग्यारह, पंद्रह, इक्कीस में इसे जीत चुके थे। अब 2023 का भी हमारे नाम हो चुका है। क्लियर है साथियों? अगर मैं बात करूं कि ये कौन से क्रम का था तो चौदहवें नंबर का था। कुल मैच कितने हुए? पंद्रह हुए। कहाँ आयोजन हुआ था? कर्नाटक में हुआ था। सर्वाधिक गोल किसने मारे? तो हमारे कप्तान ने मारे, सुनील छेत्री ने। ठीक है, उसके बाद क्या है, ये क्या लिखा है, सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी, बेस्ट प्लेयर। अच्छा ये हाँ, सर्वश्रेष्ठ गोल जो है आपका सुनील छेत्री, जो कि इंडिया के हमारे के यहाँ के हैं। ठीक है, सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी कौन है? तो सुनील छेत्री। सर्वश्रेष्ठ गोलकीपर कौन थे? तो अनीसुर रहमान जीको, जो कि आपका कहाँ के थे? तो आपका <clears throat> कुवैत के। क्लियर है? आगे बढ़े। सैफ आप S A F F championship की अगर बात करें तो दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ द्वारा जो है इसे आयोजित कराया जाता है और उन्नीस सौ तिरानवे में इसे किस नाम से स्टार्ट किया गया था? तो सार्क सार्क गोल्ड कप के रूप में इसे स्थापित किया गया था। अब जो है हमारा भारत इस साल जीता है। करंट अफेयर संबंधित इतना याद रखना है। क्लियर? आगे बढ़े, चलो अगला प्रश्न है हमारा, हाल ही में भारतीय क्रिकेट टीम के नए चीफ सेलेक्टर कौन चुने गए हैं? नए चीफ सेलेक्टर देख सकते हैं आप, ऐसे करके ये हाथ उठाए हुए इन्हें जानते हैं आप? ठीक है, जानते हैं तो आप बता दीजिएगा। चलो मैं बता देता हूं, अजीत आगरकर नाम है इनका, ऑलराउंडर रह चुके हैं ये अजीत आगरकर। आगरकर जी को जो है ए बी सी, ये सी होगा ना, ओ लिखा गया वहां, तो चीफ सेलेक्टर बने हैं हमारे अजीत आगरकर। क्लियर है? आइए देखें इसकी डिटेलिंग कि हाल ही में किन्हें बनाया गया है। अजीत आगरकर को चीफ सेलेक्टर बनाया गया है। उसके बाद है आपका बोर्ड के पूर्व अध्यक्ष चेतन शर्मा को स्टिंग ऑपरेशन में फंसने के बाद ये हुआ था। ठीक है, होते रहता है क्रिकेट में, बहुत पुरानी आदत है। बीसीसीआई की बात करूं मैं, the board of control for cricket in India कहाँ है? तो आपका मुंबई के वानखेड़े में इसका मुख्यालय है। उन्नीस सौ अट्ठाईस में स्थापित किया गया था इसे। रोजर बिन्नी क्या है, इसके चेयरमैन है। उपाध्यक्ष कौन है? राजीव शुक्ला जी। क्लियर? तो इसे आप याद रखिएगा। आगे बढ़े, चलो अगला प्रश्न है वो मोस्ट इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा पंद्रहवां नंबर क्वेश्चन है कि हाल ही में तेईसवें एससीओ शिखर सम्मेलन किसकी अध्यक्षता में आयोजित किए, किया गया? क्लियर है? तो याद रखिएगा साथियों, हमारा भारत इस साल अध्यक्षता कर रहा है। कब? तो दो हज़ार, सॉरी, 2023 में, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं कि इसमें क्या करता है एससीओ, क्या है, शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन इसका नाम है, ठीक है। तो आप इसे नोट भी कर सकते हैं। और हाल ही में दो हज़ार तेईसवां एससीओ का सम्मेलन, जैसे कि मैंने बताया, भारत ने, भारत कर रहा है इस बार शिखर सम्मेलन का मुख्य विषय है सुरक्षित एससीओ। और ये करता क्या है वो वापस लेने जा, वापस लाना चाहता हूँ आप लोगों को। राजनीतिक, राजनीतिक, आर्थिक और अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, रक्षा संगठन है, जो कि सबसे बड़ा संगठन है। क्लियर है? आगे बढ़े। अगर इसकी स्थापना की बात करें तो 2001 में स्थापना की गई थी। नौ देश हैं इसमें, चाइना, इंडिया, कजाकिस्तान, ठीक है, किर्गिस्तान, रशिया, पाकिस्तान, तजाकिस्तान, ऐसे जितने भी नाम है आप देख सकते हैं। बीजिंग में इसका मुख्यालय है। कहाँ है? तो चीन के बीजिंग में इसका मुख्यालय है। क्लियर है साथियों? तो पंद्रह प्रश्न आज का जो है हमारे फर्स्ट वीक का इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ, ठीक है। ज़्यादा मैं जो प्रश्न नहीं पूछे जा सकते वैसे प्रश्न रखना नहीं चाहा, इसलिए जो है मैंने आपको पंद्रह प्रश्न इंपॉर्टेंट बताए इस सप्ताह के। क्लियर? अब जो है पिछली कक्षा का रिवीजन हम करते जाते हैं। क्लियर है? यहाँ देख सकते हैं कौन कर रहा है, तो हमारा भारत कर रहा है। क्लियर? ये जो है पुराना फोटो है, तो इसको आप ऐसे रख सकते हो, ये पूरा ऑर्गेनाइजेशन है। क्लियर? 2022 मत करिएगा इसको, ठीक है, काट दिया है मैंने। क्लियर? अब मेरे को नहीं मिल रहा था फोटो उस प्रकार से, तो मैंने ये रख दिया। ये सभी देशों के आपके प्रतिनिधित्व करता यहाँ दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। इसमें स्पेसिफिक वीडियो भी बनेगा कि एससीओ क्या है क्या नहीं है, तो इसमें ध्यान रखना है। क्लियर? आगे बढ़े। ये 2022 वाला इसको कंटेंट को नहीं रखना भाई, है, ये हटा दो, ये हटा दो। क्लियर? <clears throat> लेकिन इसमें कुल नौ देश हैं। आगे बढ़े। चलो अब जो है अपना रिवीजन करना स्टार्ट करते हैं कि दुनिया का सबसे बड़ा राम मंदिर कहाँ बन रहा है। बिहार में बन रहा है। लास्ट टाइम बताया था चंपारण जिले में, बिहार से संबंधित जानकारी भी प्रदान की थी मैंने। क्लियर? उसके बाद है हाल ही में चर्चा में रहा आर्टेमिस समझौता किसके बीच है, तो भारत के, भारत मतलब भारत और आपका किसके, भारत के मतलब आपका इसरो और नासा के बीच में समझौता है, जो कि 2020 में स्टार्ट किया गया है। 2024 में अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन आईएसएस के लिए संयुक्त राष्ट्र रूप से, संयुक्त रूप से जो है क्या कर रहे हैं, भारत जो है इसमें आपका पार्टिसिपेट करने वाला है। क्लियर है साथियों? आगे बढ़े। चलो अगला है देश की सबसे बड़ी निजी कोच फैक्ट्री कहाँ, तो तेलंगाना में बनाई जा रही है। और ये निजी कोच फैक्ट्री आप याद जरूर रखिएगा, गूगल द्वारा किस राज्य में विश्व आपका फिनटेक ऑपरेशन सेंटर बनाया जा रहा है, तो गुजरात में बनाया जा रहा है। सुंदर पिचाई जी के बारे में बात हुई थी। क्लियर है? दस अरब डॉलर खर्चा कर रहे हैं। क्लियर? आगे बढ़े। उसके बाद है चर्चा में रही ओशन गेट एक्सपेडिशन किस देश की कंपनी है, तो अमेरिका की है। जो है ये डूब के समाप्त हो चुकी है। डूब के समाप्त क्या हुई है? अंदर में विलुप्त हो गई है, अभी कोई नहीं मिला। आगे बढ़ते हैं। जानते हो ना टाइटैनिक देखने के लिए गए थे इन लोग, टाइटैनिक जहाज देखने गए थे, टाइटैनिक मूवी देखने के लिए नहीं गए थे। क्लियर है? आगे बढ़े। हाल ही में मिस्र का सर्वोच्च आपका सम्मान ऑर्डर ऑफ द नाइल किसे दिया गया है? तो हमारे आदरणीय सम्माननीय प्रधानमंत्री जी को दिया गया था। क्लियर है? उसके बाद है हाल ही में पद्मश्री सिस्टर सिरिल का निधन हुआ, 2007 में इन्हें पद्मश्री दिया गया था। ठीक है, समाज सेविका रही है। क्लियर। हाल ही में चर्चा में रहा हेलियो हेलियोपोलिस, हाँ हेलियोपोलिस पोर्ट आपका टेफिक, ये कहाँ है? तो मिस्र में है। मिस्र में अभी गए हैं ना, ठीक है, वहाँ इन्हें पुरस्कार मिला गया आपका हमारे मोदी जी का। तो यहाँ ये हमारे जितने भी सैनिक शहीद हुए थे आपका वर्ल्ड वार में, तो उसको सम्मान दिया इन्होंने। क्लियर। आगे बढ़े। हाल ही में किसने ग्रीस प्रधानमंत्री के रूप में आपका शपथ लिया है? तो क्यारिकोस मित्सोटासिक, सॉरी टाकिस। क्लियर है, जबान फिसल जाती है कभी कभी। हाल ही में नंदी पोर्टल किसके लिए बनाया गया है? तो जितने भी आपके मत्स्य पशुपालन डेयरी मंत्रालय में सारी चीज़ों के लिए, मतलब उसमें डोज वगैरह सारी चीज़ें जितनी भी चीज़ होती है उससे संबंधित नंदी पोर्टल बनाया गया है जानकारी प्रदत्त करने के लिए। आगे बढ़े। अगला है क्रिकेट वनडे विश्व कप 2023 कहाँ होगा? तो भारत में होगा, नो डाउट। हाल ही में नोबेल पुरस्कार प्राप्तकर्ता जॉन बी गोवेन गोवेनहाउ, हाँ, इनका निधन हो गया था, तो ये रसायन शास्त्र के क्षेत्र में इन्हें मिला था। ठीक है, आगे बढ़े। चलो अगला है, हाल ही में भारतीय वायुसेना द्वारा रणविजय अभ्यास उत्तर प्रदेश में आयोजित किया जा रहा है। पहली महिला कबड्डी का खिताब किसने जीता? तो उमा कोलकाता ने जीता, पंजाब पैंथर को हरा के। क्लियर। विश्व के सबसे बड़ा सड़क नेटवर्क किस देश में है? तो सबसे बड़ा अमेरिका में है। सेकंड बोल रहे हैं नितिन गडकरी जी, जो कि हमारा भारत हो गया है। ठीक है, सेकंड वन। उसके बाद हाल ही में चर्चा में रहा सिविल नागरिक संहिता का संबंध संविधान के कौन से अनुच्छेद से है? तो हमारा DPSP, directive principle of state policy, मतलब राज्य के नीति निर्देशक तत्व के अनुच्छेद 44 आर्टिकल 44 के तहत इसे माना जाता, इसे रखा गया है। क्लियर। आगे बढ़े। अगला है हाल ही में हेमिस मठ महोत्सव, तो हेमिस मठ महोत्सव लद्दाख में ही होगा, क्योंकि हेमिस आपका कहाँ है? तो आपका लद्दाख में। क्लियर। ऑपरेशन कन्विक्शन का संबंध किससे है? तो उत्तर प्रदेश में है। सब आरोपी लोग को जल्द से जल्द सजा देना है जो भी क्राइम करेंगे। क्लियर है, मतलब गंभीर आरोपियों को, गंभीर जितने भी क्राइम करेंगे उनको। सांख्यिकी दिवस 29 जून को मनाया जाता है। ठीक है, प्रोफेसर प्रशांत चंद्र महालनोबिस के याद में। क्लियर है। हाल ही में जारी की गई ग्लोबल आपका कॉम्पिटिटिव इंडेक्स 2023 में भारत का कौन सा स्थान रहा? तो चालीसवां स्थान रहा। क्लियर है, आगे बढ़े। अगला है प्रश्न हमारा ग्लोबल स्टार्टअप इकोसिस्टम रिपोर्ट 2023 में प्रथम स्थान कौन था? तो सिलिकॉन वैली, संयुक्त राज्य अमेरिका। दिल्ली में स्थित औरंगजेब लेन का नाम बदल के डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम रख दिया गया है। क्लियर। विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स में भारत का रैंक सिक्सटी सेवन्थ है। ओके, क्लियर है। पीएम पर प्रणाम योजना संबंध है कृषि से, क्लियर है। आगे बढ़े, उसके बाद है ब्रिटिश गवर्नमेंट द्वारा किसे पॉइंट्स ऑफ लाइट अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो रणजीत सिंह दत्त, जो कि आपका world war, second world war के समय में, कब? सेकंड वर्ल्ड वॉर के समय में ये इंग्लैंड की तरफ से, मतलब ब्रिटेन की तरफ से लड़े थे। क्लियर है, आगे बढ़े। तो यहाँ साथियों हमारा पहले सप्ताह का करंट अफेयर कंप्लीट होता है और इसका पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम चैनल से प्राप्त कर सकते हैं। क्लियर है। इसी के साथ मैं इजाजत चाहूंगा। जय हिंद, जय भारत।
अब current affairs की तैयारी होगी और भी आसान, क्योंकि जितने भी विद्यार्थी हो, चाहे आप किसी भी कोचिंग से क्यों ना हो, आप बिल्कुल निःशुल्क हमारे संस्था पर आकर पढ़ सकते हैं ऑफलाइन, बिल्कुल फ्री। समय होगा शाम को पांच बजे, माह के प्रत्येक दूसरे शनिवार को, और जगह होगा कंपटीशन कम्युनिटी, मंगला चौक, बिलासपुर। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन कम्युनिटी के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।